इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Zofer 2 मिलीग्राम ml injection एक एंटीमेटिक दवा है जिसका इस्तेमाल आमतौर पर पेट खराब होने जैसी कुछ चिकित्सीय स्थितियों के कारण होने वाली मतली और उल्टी को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग किसी सर्जरी, कैंसर ड्रग थेरेपी या रेडियोथेरेपी के कारण होने वाली मतली और उल्टी को रोकने के लिए भी किया जाता है। Zofer 2 मिलीग्राम ml injection cancer के इलाज से जुड़े दूसरे दुष्प्रभावों से राहत नहीं दिलाएगा। यह एक डॉक्टर की देखरेख में दिया जाता है और इसे अकेले या अन्य दवाओं के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है। आप इसे किस लिए ले रहे हैं, इसके आधार पर आपका डॉक्टर आपको उचित खुराक देगा। यह महत्वपूर्ण है कि आप इंजेक्शन तब तक लेते रहें जब तक कि आपका डॉक्टर यह तय न कर ले कि उन्हें रोकना सुरक्षित है। इसके बाद आपका डॉक्टर इंजेक्शन के बजाय गोलियां लिख सकता है। इस दवा को लेने के सबसे आम Side effects में इंजेक्शन वाली जगह पर दर्द, सिरदर्द और कब्ज शामिल हैं। जब आप दवा लेना बंद कर दें तो ये लक्षण गायब हो जाने चाहिए। लेकिन अगर ये दुष्प्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो अपने चिकित्सक से परामर्श करें जो उन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकते हैं। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको हृदय या यकृत की समस्या है या आपके पेट या आंतों में रुकावट है। इसके अलावा अपने चिकित्सक को उन अन्य दवाओं के बारे में बताएं जिनका आप उपयोग कर रहे हैं, विशेष रूप से मिर्गी, हृदय की समस्याओं, कैंसर और अवसाद के इलाज के लिए दवाएं। ये इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकते हैं। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपनी स्वास्थ्य देखभाल टीम से सलाह लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।